हे गाइस तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप सैमसंग गैलक्सी M34 5G में एपस को हाइड और लॉक कैसे कर सकते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइस सबसे पहले आपको फॉन की सेटिंग्स में चले जाना है पॉन की सेटिंग्स में जाने के बाद गाइस यहां पर आपको ओप्सन दिखेगा होम स्क्रीन आपको इस पर क्लिक कर देना है यहां पर नीचे ओप्सन दिखेगा आपको हाइड एप्स का आपको इस पर क्लि लेता हूं और select करने के बाद guys आपको done पर click कर देना है done पर click करने के बाद guys आपको बापस से home screen पर आ जाना है और यहां पर आप देख सकते हैं वो apps आपकी hide हो चुकी है यहां पर वो देखने को नहीं मिलेंगी अप guys बापस उन apps को आप unhide करना चाहते हैं तो उन वापस से आपको settings में जाना है settings में जाने के बाद guys home screen पर click करना है और यहां से hide apps में चले जाना है hide apps में जाने के बाद guys वो hidden apps आपकी सबसे उपर so हो जाएंगी जिन apps को भी आपने hide किया हुआ है अब guys उन apps को unhide करने के लिए आपको उन apps के उपर एक minus का mark देखेगा simply आपको उस पर click कर देना है उसके बाद guys आपको done पर click कर देना है और वो apps आपकी unhide हो जाएंगी यहाँ पर आप देख सकते हैं वो apps वापस आ चुकी है तो इस तरह से guys आप Samsung Galaxy M34 5G में apps को height कर सकते हैं तो आई hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा अकर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों के साथ सेयर कर देना और अगर ने वह तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए कीप स्माइ झाल